Sanjay Singh भी जब वापस आए जिनकी चर्चा हो रही है वो कह रहे हैं तानाशाह सरकार इसको खत्म करना है और ये जिन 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 जो जो हमारे नेता बोलते हैं बड़े नेता बोलते हैं उन पे कार्रवाई ईडी और सीबीआई का चाबी कस देते हैं। हाँ हाँ
देखिए यदि आप डेमोक्रेसी की बात करें तो हम समझते हैं कि आज की डेट में सबसे ज़्यादा डेमोक्रेसी है।
हाँ।
इससे पहले कभी भी इतनी डेमोक्रेसी नहीं रही।
है अभी ज़िंदा है लग रहा है। हाँ हाँ हाँ
नहीं ऐसा नहीं है। देखिए जब भी कोई चीफ मिनिस्टर ओथ लेता है तो वो ये कहता है कि मैं एक विधान के द्वारा इस चीज़ का पालन करूँगा।
हाँ
ईडी ने उनको नौ समन भेजे।
हाँ।
उस नौ समन्स में एक भी बार वो वहाँ पर अंदर नहीं आए। यदि वो इतने ही ईमानदार होते या इतने ही सही होते तो उनके उनके सामने पेश होने में उनको क्या प्रॉब्लम थी? वो वहाँ जाके भी तो बोल सकते थे कि मेरे पास मैं बिल्कुल कट्टर ईमानदार हूँ, मैंने कुछ नहीं किया, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने एक स्टैचुटरी पद पे होते हुए भी उस चीज़ की अवहेलना की। बल्कि मैं तो ये समझता हूँ कि उनके ऊपर एक मुकदमा चलना चाहिए कि क्यों मुकदमा इसलिए चलना चाहिए कि जब आप एक कानून की शब्द लेते हैं कि मैं कानून का पालन करूँगा, कर उन्होंने पालन नहीं किया।
अरे हाँ। सत्यनिष्ठा के साथ पालन करूँगा। हाँ हाँ हाँ। राग द्वेष कुछ नहीं। हाँ।
उन्होंने एक इतना गलत ट्रेंड शो कर दिया कि एक स्टैचुटरी संस्था जो ईडी है या सीबीआई है या और भी कोई संस्था है, उसको उसको पालन करना चाहिए, एक एग्जाम्पल देना चाहिए कि एज ए ट्रू सिटीज़न मैं कानून की रक्षा करने वाला आदमी हूँ, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने एक गलत ट्रेंड स्टार्ट कर दिया है जो कि बहुत ही गलत है।
कह रहे कह रहे मैं सिटिंग सीएम हूँ। पहली बार ऐसी स्थिति आई है कि सिटिंग सीएम और वो भी इन चार गवाहों की वजह से आप हमें जेल भेज देंगे। ऐसा ऐसा है मामला?
मुझे मुझे देखिए, खाली एक यही सिटिंग सीएम ऐसे हुए हैं जो जेल के अंदर हैं और सीएम को रिज़ाइन नहीं कर रहे हैं, सीएम का रिज़ाइन नहीं करते।
हाँ।
आप मुझे बताइए, इससे पहले कोई ऐसा चीफ मिनिस्टर हुआ है जिसको जेल भेजा गया हो और उसने रिज़ाइन ना किया हो? कोई नहीं हुआ। ये कितना गलत ट्रेंड स्टार्ट कर रहे हैं।
आप कह रहे हैं नैतिकता होनी चाहिए उनको हाँ?
बिल्कुल नैतिकता होनी चाहिए। When you are sitting on a government official post, you have to set an example, which he is not doing.
हाँ।
समझ रहे?
एग्ज़ाम्पल सेट करना चाहिए।
हम्म।
आज उनके आज उनके वकील सिंधवी साहब का इंटरव्यू मैं आज मॉर्निंग में ही देख रहा था।
क्या?
कह रहे थे उनके घर तो एक भी पैसा नहीं मिला। भाई सवाल ये एक जो है वो जो सबसे छोटा चोर कौन होता है? जेब कट। वो भी जो है जेब काटने के बाद तुरंत पैसा दूसरे को दे देता है। अपने घर में रखता है क्या वो पैसे? एक भी पैसा नहीं मिला, इसका मतलब है आपने जो है भ्रष्टाचार नहीं किया। क्या मतलब हुआ इसका?
आप कट्टर ईमानदार के ऊपर ऐसी बात करते कह रहे हैं जो हमारा हमने जो डेवलपमेंट किया दिल्ली में हमने जो स्वास्थ्य पे काम किया जो शिक्षा पे काम किया पूरे देश को पूरे देश के सीएम और खुद पीएम को भी नकल करनी चाहिए देश
मतलब मतलब वो वो पैसा उनको सामने रख देना चाहिए था जिससे कि कोई भी आए और वो कह दे कि ये पैसा रखा हुआ है। क्या मजाक है ये? ये कोई जवाब हुआ? और उनके इतने बड़े वकील लाखों वाले वो कह रहे हैं कि जो है उनके घर पैसा नहीं मिला। इंटरव्यू में आज ही सुबह कहा उन्होंने।
सर पड़ोसी राज्य हैं आपको दर्द नहीं हो रहा है? उनका शुगर लेवल लगातार वज़न कम हो रहा है उनका।
हम पूरे देश
भाई साहब भाई साहब ये बिल्कुल हाँ बताओ।
हाँ।
जब भी कोई नेता जो जेल में भेजा जाता है उसका मेडिकल टेस्ट किया जाता है उसकी मेडिकल रिपोर्ट पब्लिश की जाती है और उसमें कोई टेम्परिंग नहीं की जा सकती।
हाँ।
हर रोज़ मेडिकल टेस्ट होता है। यदि ऐसा होता तो क्या जो उसकी मेडिकल रिपोर्ट बाहर नहीं आनी चाहिए कि उसका 4.5 केजी वेट कम हो गया है? ऐसा कुछ नहीं है। ये खाली पब्लिक सिंपथी गेन करने के लिए खाली नौटंकी की जा रही है, खाली नौटंकी की जा रही है।
नौटंकी की जा रही है। आप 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 महिला हैं। हाँ। तो दिल्ली से एक आवाज़ आती है कि जब भी हम मोदी और इनके खिलाफ बात करते हैं इनकी नीतियों के खिलाफ बात करते हैं तो कट्टर ईमानदार को ज़बरदस्ती ईडी और सीबीआई लगा दिया जाता है उनके पीछे।
देखिए ईडी और ईडी और सीबीआई जो है कट्टर ईमानदार पहली बात तो मैं कट्टर ईमानदार बाद में बताऊंगा।
हाँ। हाँ।
ईडी और सीबीआई जो है किसी के कहने से नहीं आती है। वो केसेस कई साल से चल रहे होते हैं।
हाँ।
सीबीआई का काम पुलिस की तरह नहीं है कि जाके तुरंत पकड़ लिया। सीबीआई पहले अपने सबूत इकट्ठा करती है, प्राइमा फेसी केस देखती है, फिर उससे जुड़े हुए लोगों को कांटेक्ट करती है, उन उनके यहाँ रेड डालती है। जब उनके यहाँ डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं तो उससे कनेक्ट करके बात करती है। वो समय नहीं देखती कि यह चुनाव का टाइम है कि किसका टाइम है, वो तो जो है अपने हिसाब से काम करती है। इसमें गवर्नमेंट का कोई जो है इसमें हस्तक्षेप नहीं होता है।
कह रहे हैं कह रहे हैं कि डरे हुए हैं ये जो छप्पन इंची वाला सीना है ना अंदर से खोखला हो गया है। ये डर गया केजरीवाल से।
डर, डर, डरे हुए हैं kejriwal से कौन डर सकता है भाई?
अरे
वो तो सबको डराते ही हैं, लेकिन कौन डरता है उनसे? वो झूठ बोलते हैं। जो कहते थे कि हम बहुत ही सिंप्लिसिटी से रहेंगे, हम कार भी नहीं प्रयोग करेंगे, वो रेंटेड हाउस में रहेंगे। आज पचास करोड़ का जो है बंगला बनवाया हुआ है उन्होंने। ये उनसे पूछिए कि कहाँ से आया ये पैसा, क्या ये ये सरकारी पैसा है अगर तो जो है ये जनता की कमाई है। जनता को कहते हैं कि हम जो है फ्री ये दे देंगे, फ्री वो दे देंगे। आज वहाँ पानी नहीं है पीने के लिए दिल्ली में। दिल्ली में जेल से फर्जी नौटंकी करके कहते हैं कि टैंकर भिजवाइए।
हाँ।
अब ये बतलाइए,
अरे सर वो कहते हैं कि दिल्ली की जनता के लिए मुझे फ़िक्र है मेरी आत्मा जो है दिल्ली में टहल रही है मैं शरीर के साथ जेल में हूँ लेकिन दिल्ली के लिए जी रहा हूँ।
नहीं तो नहीं तो वो और वहाँ क्या करेंगे? वहाँ वहाँ से जो है वो जो है यही सब जो है साजिशें तो करेंगे, और क्या कर सकते हैं जेल में?
साजिश?
साजिश तो है ही है।
हाँ।
जब वो इतने इतने बड़े घोटाले में जुड़े हुए हैं, सौ करोड़ का पैसा कहाँ गया, उसमें पैंतालीस करोड़ गोवा में खर्च हो गया, बाकी पैसे का ट्रेल कर रही है सी सीबीआई और ईडी, तो वो ये सब साजिश ही तो कर रहे हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
सर कट्टर ईमानदार हैं वो लोग।
वो कट्टर ईमानदार, वो तो भारत रत्न के भी जो है, भारत रत्न के भी जो है वो एलिजिबल थे। हैं, वो वो जो है जेल में हैं। भारत रत्न के इतने इतने कट्टर ईमानदार जो है जैन चले गए, सिसोदिया चले गए, kejriwal चले गए। क्या क्या संजय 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 आ गए बेल पर, उनका केस खत्म नहीं हो गया, बे, बेल पे आए हैं।
संजय वापस आ गए संजय वापस आ गए। हाँ। अरे
और आप ये सोचिए कि इतने लोग क्यों चले गए, उनको बेल क्या गवर्नमेंट देती है? गवर्नमेंट बेल तो जो है कचहरी देती है, कोर्ट देती है, बेल क्यों नहीं मिल रही है उनको?
बेल क्यों नहीं
वो हाई हाई कोर्ट में नहीं मिली, सुप्रीम कोर्ट तक से नहीं मिली, तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है? ये ये गवर्नमेंट का काम है।
यार गवर्नमेंट अपने हिसाब से सबको यूज़ कर लेती है चाहे जो भी तंत्र हो।
अच्छा, आप ये कहना चाहते हैं कि हम हमारे यहाँ कोर्ट भी जो है गवर्नमेंट मैनेज कर लेती है, आप ये कहना चाह रहे हैं?
हाँ नहीं नहीं मैं नहीं मैं नहीं मैं नहीं कह रहा मैं नहीं कह रहा। हाँ। मैं नहीं कह रहा हूँ सर आम आदमी पार्टी लगातार आरोप लगाती है इस बात को लेकर के।
तो अब आप तो फिर तो फिर जो है तब तो जो है कुछ भी नहीं बचा। आप जो है जा, ज, नहीं, ज, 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 जब आपको बेल हो जाती है तब तो जो है हमारे यहाँ जो है जो है स्वतंत्रता है, लोकतंत्र है, और, और जब बेल नहीं होती है तो आप कहते हैं इनको जो है मैनेज कर लिया गया है।
लोकतंत्र लोकतंत्र कह रहे हैं एक एक।